हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका StudyWithAMC channel पर। दोस्तों मैं आ चुका हूं ssc के ऑफिशियल वेबसाइट पे और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे नोटिस पोस्टपोनमेंट ऑफ एग्जामिनेशन के लिए एक नए नोटिस जारी किए गए हैं। इसे करते हैं डाउनलोड और आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा ये नोटिस जारी किए गए हैं। इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये इंपॉर्टेंट नोटिस है, अच्छी बात है। The commission has decided to postpone the following examination until further orders. तो यहाँ पे क्या क्या डिटेल्स देख सकते हैं। यहाँ पे multitasking staff non technical examination paper one 2020 को लेकर नोटिस जारी किए गए हैं कि नोटिफाइड डेट ऑफ एग्जामिनेशन एक सात दो हज़ार इक्कीस से बीस सात दो हज़ार इक्कीस थे, जो कि फिलहाल पोस्टपोन कर दिए गए हैं। अब फिलहाल इसके लिए भी कोई नए डेट नहीं दिखाए गए हैं। वह next sub inspectors in Delhi police and C A P F S examination paper two दो हज़ार बीस जो कि बारह सात दो हज़ार इक्कीस को आयोजित होने वाले थे, उसे भी पोस्टपोन कर दिया गया है। इसे भी फिलहाल रोक दिया गया है। ssc चाहती अगर ssc बोर्ड तो इसमें एक कॉलम और जोड़ा जा सकता था जिसमें कि SSC gd के बारे में जिक्र किया जाता कि SSC gd जिस तरह से बताए गए थे कि अभी फ़िलहाल 25 तारीख को नहीं आएंगे, इससे आगे जारी किया जाएगा, नए डेट आएंगे। तो यहाँ पर एक छोटे से और इसमें एक टेबल ऐड करके लिख दिया जाता कि SSC GD exam notified date 25 ये सब था डेट। उसके बाद यहाँ पर दिखा दिया जाता कि ये फिलहाल अब आगे कब आएंगे, या फिर उसमें भी पोस्टपोन्ड ही लिख के दिखा देता तो विद्यार्थियों कैंडिडेट के माइंड में कम से इतना तो रहता कि SSC gd के लिए भी कुछ ना कुछ अंदर में प्रोसेस स्टार्ट है, बट उसको लेकर यहाँ पे कहीं पे कुछ भी जिक्र नहीं किया गया है, जो कि बहुत ही अफसोसजनक है। ssc के तरफ से कुछ ना कुछ नोटिस जारी होने चाहिए थे। एक बात आप लोगों को और बता दें, इंपॉर्टेंट चीज़ कि ssc के कोई भी ऑफिशियल ट्विटर हैंडल नहीं है। तो इस वजह जिस तरह के से बीच में ट्विटर हैंडल पे शेयर किए गए थे कि यहाँ पे जून के तीसरे सप्ताह तक में नोटिफिकेशन जारी हो जाएंगे SSC gd को लेकर, जो कि बिल्कुल ही फेक थे, क्योंकि ssc के कोई भी आधिकारिक यानी कि ऑफिशियल ट्विटर हैंडल अकाउंट नहीं है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ट्विटर पे जितने भी लोगों ने फॉलो किया ssc के फर्जी फेक आईडी को, उसे आप लोग अनफॉलो कर लें, क्योंकि वहाँ पर जो भी अपडेट आपको मिलेंगे वो सब कुछ फर्जी ही मिलेंगे, क्योंकि वो आधिकारिक नहीं है। वैसे आप लोगों को बता दें कि जितने भी एग्जाम फिलहाल भी कैंसिल किए जा रहे हैं सभी तो धीरे धीरे स्टार्ट होने जा होने वाले ही हैं। जुलाई से सब कुछ बिल्कुल प्रॉपर होने की उम्मीद है कि जुलाई से सब कुछ स्टार्ट हो जाएंगे बिल्कुल सही तरीके से। बट SSC gd को लेकर इस तरीके से यहाँ पे यदि कुछ भी नोटिस नहीं दिखाए जा रहे हैं तो ये बहुत ही गलत बात है। मार्च के बाद से कुछ भी अपडेट नहीं दिया गया, मार्च अप्रैल के बाद से कोई भी अपडेट नहीं है ssc को लेकर। बट इसमें एक अच्छी बात यह है कि सभी लोग मांग कर रहे हैं कि SSC gd में एज को बढ़ाया जाए, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि कोरोना काल के समय दो साल तो ऐसे ही सभी के बर्बाद चले गए हैं।
तो कम से कम दो साल आयु की छूट मिलनी चाहिए SSC gd में। जैसे कि 18 से 23 है तो कम से कम 25 कर देनी चाहिए। तो जिस तरीके से पहले 24 की गई थी तो दो साल यदि और इसमें बढ़ा दिया जाए तो 26 साल, यानी कि 18 से 26 एज कर देनी चाहिए एक बस इस भर्ती में। आगे फिर जिस तरीके से भर्ती आयोजित कराए जाते थे सेम रहे, कोई दिक्कत नहीं, बट इस बार जो भर्ती आए इसमें आयु सीमा को बढ़ाकर 18 से 26 कर देना चाहिए, ताकि जितने भी लोग इस बार दो साल से बहुत ही मायूस हो गए हैं उन्हें कुछ ना कुछ नए अवसर मिल सके। इस वीडियो में बस इतना ही, बाकी मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।